सद्गुरू नमस्कारम आपने अपने पिछले सत्संग में कहा था कि 30 प्रतिशत बिमारियां शरीर की होती हैं और बाकी मन से पैदा होती हैं मैं बस जानना चाहता हूँ कि अगर हमें कोई बिमारी होती है तो हम ये कैसे पता लगाएंगे कि इसे मन ने पैदा किया है या ये शरीर की है और अगर ये साइको समेटिक या मनोदहिक प्रकृति की है तो इसके पीछे किस तरह की भावनाओं और विचारों का हाथ होता है हम कैसे इसका पता लगाएं और अगर हो सके तो इसे कैसे ठीक करें धन्यवाद मान लिजे कि आपका दाया हाथ अजीब हरकते करता है आपको मारता है आखों को कोचता है आपको बिमारी है या नहीं है है न निश्चत रूप से है आपका मन बिलकुल यही कर रहा है है यह जाकता है इधर उधर जाता है आपको चोट पहुंचाता है आपको रुलाता है आ आपको दुख देता है, आपको बीमारी है या नहीं, अगर आपका हाथ आपको कौँच रहा है, मार रहा है, पीट रहा है, तो निश्चित रूप से आप बीमार हैं, है ना? तो अगर आपकी भावनाएं और विचार आपको हर दिन कोँच रहे हैं, आपका गला गोट रहे हैं, और आपको यातना दे रहे हैं, तो क्या आप बीमार नहीं हैं? मैं आपकी परिभाशा से ही चल रहा हूँ, तो चूंकि ये बीमारी जारी है, ये कई तरीकों से बहुत एक शरीर में जाहिर होगी, इसमें आप कोई शक नहीं है, हर विचार, मन के स्तर पर होने वाला हर स्पंदन, आप कैसे स्पंदन पैदा करते हैं, उसके अनुसार, अभी अगर आप शेर के बारे में सोचें, आपकी केमिस्टरी एक तरह की हो जाती है, रासाइनिक बदलाव आते हैं, आप फूलों के बारे में सोचें, एक दूसरी तरह का रासाइनिक बदलाव होता है, इसे नापा जा चुका है, तो हर विचार के साथ, अगर पूरी केमि इसी हालत में हैं, तो आप जानते हैं कि आप किस तरह का सूप तयार कर रहे हैं, आप एक घटिया सूप हैं। सिर्फ घटिया ही नहीं, जहरीला भी। अगर आप इस जहरीले सूप में हर दिन डूबे रहते हैं, तो खुशाली कैसे मिलेगी? ये वैसे नहीं आएगी। कुछ थोड़ा जहरीला हो गया है। आद उने एक समाज मानने लगे हैं कि बीमारी और विकार एक प्राकृतिक प्रक्रिया है, जो एक गंभीर गलती है। प्राचीन सभ्यताओं ने हमेशा बीमारी को एक गलत चीज की तरह देखा। एक इनसान को ऐसा नहीं होना चाहिए, एक इनसान को बीमारी की किसी भी हालत में नहीं होना चाहिए, क्योंकि बीमारी यानि बुन्यादी तोर पर कुछ गलत है। लेकिन आधुनिक समाज मानने लगा है कि ये सामान्य है क्योंकि ऐसा एक पूरा उद्योग है जो आपकी वज़े से फल फूल रहा है बहुत बड़ा उद्योग इस धर्ती पर दूसरा सबसे बड़ा उद्योग है दवाईयों का अगर इस दुनिया में दवाईयों का उद्योग दूसरा बड़ा उद्योग है यानि कि घटिया सूप की भरमार है आपको हर दिन इसमें कुछ न कुछ डालना होता है ताकि नहीं अगर आप चाहें तो हम इसे बड़े शांदार सूप में बदल सकते हैं केमिस्ट्री बहुत शांदार अवस्था में है आनंद में होना स्वाभाविक है अगर आप ऐसा करते हैं तो यकीन कीजे धर्ती से 70 प्रतिशत बीमारियां गायब हो जाएंगी बाकी बची 30 प्रतिशत कई बहरी कारण होते हैं जो हमेशा काबू में नहीं होते आप उन्हें काबू नहीं कर सकते सिर्फ कुछ हद तक तो अगर आप लगातार अपने भीतर बुरी केमिस्ट्री पैदा कर रहे हैं तो आपके भीतर के जीवन को कैसे पता चलेगा कि आप खुशाली चाह रहे हैं कैसे? यह अन्याय है? आपके भीतर का जीवन सोचता है, इसे बिमारियां पसंद है और वो आपको दे देता है अगर आप अपने सिस्टम को जहरीला बना रहे हैं भीतर से, जिसके लिए ठोज सबूद मौजूद है कि हर विचार और भावना के साथ आपके शरीर के रासाइनिक संरचना बदल रही है अगर आप अपने भीतर जहर पैदा कर रहे हैं और आप अच्छे से जीना चाहते यह कैसे होगा? जीवन ऐसे काम नहीं करता जब तक आप सही चीजें नहीं करते आपके साथ सही चीजें नहीं होगी